Hey guys, welcome to another video. और जैसे कि आपने थंबनेल और टाइटल में पढ़ लिया होगा, आज की वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं एक छोटा सा टॉपिक जिसके अंदर हम बात करेंगे S S C B S Shaheed Sukhdev college of business studies के अंदर B S C computer science की कट ऑफ कितनी कितनी गई थी, किस राउंड में गई थी। सो, यहाँ पे हम ये चीज़ डिस्कस करने वाले हैं। और उससे पहले एक और छोटी सी रिक्वेस्ट कि बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जिनका मैंने देखा वीडियो और उन लोगों ने जस्ट फेक डेटा डाल रखा है, गलत डेटा है, जस्ट गेसिंग्स हैं। प्लीज़ आप उन पे मत जाना, आप फॉल्स होप्स लेके मत बैठना कि ओके इसने बोला कि चार सौ अस्सी कट ऑफ गई है तो फिर मेरा तो हो ही जाएगा। प्लीज़ ऐसा मत करना, क्योंकि बहुत लोगों ने रैंडम कुछ भी डेटा डाल रखा है, बहुत सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स ने और बहुत सारे स्टूडेंट्स ने खुद वीडियो बना के। उनके पास कोई एक्चुअल डेटा नहीं है, इस वजह से उन्होंने कुछ भी दोस्तों से पूछ पूछ के बना दिया है। सो, मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ प्लीज़ ये चीज़ मत करना, गलत डेटा के ऊपर मत जाना। मैं आपको जो डेटा दिखाने वाला हूँ वो डेटा बिल्कुल एक्चुअल जेन्युइन है, क्योंकि वो हमारे पास एक्चुअल लिस्ट में से आया हुआ डेटा है, ठीक है। इसके अंदर कोई भी लाइक ऐसा डेटा नहीं है जिसको हमने फॉर्ज किया है या चेंज किया है या जस्ट एक गेसिंग हो, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। सो, सारी कैटेगरीज और सारे उन लोगों के बारे में बात करने से पहले हम देख लेते हैं कि cbs के अंदर सीट्स कितनी होती हैं। तो cbs के अंदर हमारे पास टोटली अठहत्तर सीट्स होती हैं, बट अठहत्तर की अठहत्तर नहीं बढ़ती, अराउंड अराउंड सेवेंटी तक जाती हैं सीट्स। और बाकी बच्चे कुछ लोग होते हैं जो बैक कर लेते हैं तो वो थोड़ा सा कम हो जाता है। तो अभी करंटली अगर हम बोलें तो जो ट्वेंटी ट्वेंटी टू वाले जो स्टूडेंट्स हैं, जो ट्वेंटी ट्वेंटी टू में जो आए cbs के अंदर, उसके अंदर अगर हम बात करें तो सिक्सटी फोर स्टूडेंट्स अभी करंटली हैं क्लास के अंदर, ठीक है। और टोटली स्टार्टिंग में सेवेंटी स्टूडेंट्स आए थे, ठीक है। तो सेवेंटी टू सिक्सटी फोर हो गए थे। सो, अब यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं कट ऑफ्स के बारे में। सो round 1 की जो कट ऑफ गई थी वो गई थी six sixty two for unreserved. बाकी यहाँ पे मैंने सीट्स भी लिखे हैं कि इसके अंदर टोटल कितनी सीट्स हैं, ताकि आपको थोड़ा आइडिया लग सके, ठीक है। तो ट्वेंटी थ्री सीट्स हैं unreserved यानी कि General के लिए। तो उसके अंदर जो कट ऑफ गई थी फर्स्ट राउंड की वो गई थी six sixty two, then six fifty nine गई थी सेकेंड राउंड में। Then third round के अंदर कोई भी स्टूडेंट नहीं आया था, ठीक है। ये डैश का मीनिंग यही है, उसके अंदर कोई भी स्टूडेंट नहीं आया था। स्पॉट वन के अंदर तीन स्टूडेंट्स आए थे और उसमें कट ऑफ गई थी फाइव एटी एट, ठीक है। एंड स्पॉट टू के अंदर कोई नहीं आया था क्योंकि यहाँ पे हमारे फुल फुल हो चुके थे। नेक्स्ट ओ बी सी की बात करें, पंद्रह सीटें थी। पहले राउंड जब हुआ, पहले राउंड के अंदर five fifty eight cut off गई। Then next round में सिर्फ एक बच्चा आया था, उसकी फाइव फिफ्टी सेवन थे तो वो आ गया था। Then उसके बाद थर्ड राउंड में कोई नहीं आया था एंड spot round के अंदर एक बच्चा आया था जिसके हमारे फोर फिफ्टी नाइन मार्क्स थे, ठीक है। सो ये वाली चीज़ ध्यान रखना कि कोई भी अगर आपको रैंडमली आके बोल रहा है ओके भाई ठीक है cbs के अंदर कट ऑफ जो गई थी फोर फिफ्टी नाइन गई थी, it doesn't mean कि आपका फोर फिफ्टी नाइन है तो आपका फाइव हंड्रेड पे हो सकता है ना। ये सिर्फ एक बच्चा था जिसका ये हुआ था, क्योंकि उनके पास ऑलरेडी ये इस पॉइंट पे सारे बच्चे हो चुके थे, इसलिए थर्ड राउंड के अंदर कोई नहीं आया था। और ये जो हमारा थर्ड राउंड है इस पॉइंट पे कुछ बच्चों को अपग्रेड मिल गया था, तो वो लोग यहाँ पे चले गए, जिसके अंदर से एक ओ बी सी का बच्चा गया और इसी चक्कर में इसको हमको एडमिशन में मिल गया। तो ये मत मान के चलना कट ऑफ इतनी है तो फिर इससे ऊपर हुई तो मिल जाएगा, ये जस्ट एक बच्चे की बात है। एक्चुअल में आप कट ऑफ मान के चलो कि ये कट ऑफ थी, क्योंकि जो है हमारे पंद्रह है ना, तो चौदह बच्चे यहीं पे हमारे पास हो चुके थे फुल। नेक्स्ट sc के लिए नौ सीटें टोटल होती हैं, तो उसके अंदर जो है कट ऑफ गई थी फोर नाइन्टी वन, फिर यहाँ पे फुल हो चुका था, यहाँ पे यहाँ पे कोई भी बच्चा नहीं आया स्पॉट वन में भी, एक ही सीट बची थी वो जो कि यहाँ पे थर्ड राउंड में किसी ने अपग्रेड मार के चेंज कर लिया था, तो एक सीट जो बची थी वो स्पॉट टू के अंदर किसी को मिली और उसके मार्क्स थे टू नाइन्टी फाइव, ठीक है। तो कट ऑफ अगर हम टोटल कट ऑफ बोले तो टू फिफ्टी नाइन, लेकिन एक्चुअल जेन्युइन कट ऑफ जो गई थी वो गई थी four ninety one. Next S T के लिए चार सीटें होती हैं, चारों की चारों हमारी फर्स्ट राउंड में ही भर गई थी, ठीक है, तो उसकी कट ऑफ गई थी four twenty two. And E W S के लिए जो हमारी कट ऑफ गई थी फर्स्ट राउंड में five ninety, then second round में फाइव एटी थ्री और यहाँ पे फुल हो गया था, फिर कोई भी स्टूडेंट नहीं आया, ठीक है। सो ये हमारा ओरिजिनल डेटा है, कोई गेसिंग नहीं है, ये एक्चुअल कट ऑफ्स हैं। सो ये जो पीडीएफ है इसको मैं कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा, साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में भी मैं डाल दूंगा, आप वहाँ से जाके इसको चेकआउट कर सकते हैं। Okay, so that's it from my side. And अगर किसी के कोई भी डाउट्स हों cbs से रिलेटेड, computer science से रिलेटेड, then please कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप डायरेक्टली मुझे कांटेक्ट कर सकते हो लिंक्डइन पे या फिर इंस्टाग्राम पे, कमेंट सेक्शन में आप uh, पूछ सकते हो अगर किसी का कोई सवाल है। ओके, सो that's it. चलो अब यहाँ वीडियो को रैप अप करते हैं और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। एंड जो स्टूडेंट cbs के अंदर BSc honours computer science करने आने की सोच रहे हैं, उन लोगों को मैं बोलना चाहूँगा कि ठीक है, आना, साथ में मिलेंगे, बहुत कुछ फोड़ेंगे, ठीक है, तो जस्ट मज़े करेंगे, ठीक है। किसी के कोई डाउट्स हो पूछ लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी अगर इसी तरीके का अगर आपको एक वीडियो और चाहिए जो बी एम एस और बी एफ आई के ऊपर हो, then please do let me know, हम फिर उसके ऊपर भी काम, काम करेंगे। बट एज लाइक टाइम बहुत कम बचा है, हमारे भी एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, सो थोड़ा सा हमको ये देखना पड़ता है। सो that's it. और ये जो मैंने बोला था लोगों ने जो फॉल्स डेटा डाल रखा है उस पर बिल्कुल मत जाना। मैंने भी एक आ, वी, दो वीडियोस के ऊपर कमेंट किया है कि ये सारा डेटा फॉल्स है और ये सब पे ना जाएं। एंड मेरे पास कुछ स्टूडेंट्स, कुछ जूनियर्स का भी मेरे पास मैसेज आया, अराउंड पाँच से छः स्टूडेंट्स हैं जिनका मैसेज आया कि भाई ये वाला डेटा किसी ने डाल रखा है, क्या ये करेक्ट है? तो मैंने उनको बताया नहीं, ये करेक्ट नहीं है। और वो लोग बिल्कुल लाइक फॉल्स लेके बैठे हैं, गलत होप लेके बैठे हैं, तो उस चीज़ में ना फंसें, ठीक है। क्योंकि कई लोगों ने ये बोला कि जो है फर्स्ट राउंड की जो कट ऑफ है वो छः सौ गई है General के लिए। अब यहाँ पे एक बार ये चीज़ देखो कि यहाँ पे six sixty two, second round में सिर्फ एक बच्चा आया जिसकी आ, सिर्फ तीन नंबर कम है, थर्ड राउंड में कुछ हुआ नहीं, और तीन बच्चे आए जिनकी cut off five eighty eight गई है। तो अब यहाँ पे हम सिर्फ एक तुक्के पे बैठ सकते हैं कि ओके यहाँ पे हमारा हो जाएगा। अगर हमको कराना है तो हमको सिक्स सिक्सटी टू मान के चलना पड़ेगा, छः सौ नंबर की तो कोई बात ही नहीं हो रही, ठीक है। यहाँ पे भी जैसे मैंने बताया कि यहाँ पे spot round में जाके किसी एक बच्चे का हुआ तो ये एक्चुअल कट ऑफ नहीं है, एक्चुअल कट ऑफ तो यहीं पे ख़त्म हो गई थी हमारी। और उस बंदे ने जो कट ऑफ डाल रखी है वो है फोर एट्टी डाल रखी है, वो भी फर्स्ट राउंड के लिए। सो, इस तरीके का डेटा प्लीज़ आप बिल्कुल मत मानना, बिल्कुल गलत है। उसके अलावा कुछ कोचिंग इंस्टीट्यूट ने जो है आसपास का डेटा डालने का ट्राई किया, बट वो भी गलत डेटा है, ये बिल्कुल एक्यूरेट डेटा है, ठीक है। सो that's it. यहाँ पे हम वीडियो रैप अप करते हैं और फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं किसी और टॉपिक के ऊपर। तब तक के लिए बाय बाय। लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि उन लोगों को भी प्रेफरेंस बनाने में आ, कोई प्रॉब्लम ना आए। Okay, so bye bye guys.